एलो दोस्तो मेरे नामे गौतम और आप देख रहे हैं यूलाइक लेक्टोनिक्स और दोस्तो मेरे चनल पर काफी दिन से कैसे कोमेंट आ रहे थे कि होम तेटर का जो सेटल एट स्पीकर होता है लेफ्ट और राइट उससे हम सब उफ़र को कैसे चला सकते हैं जैसे लेफ्ट को ही चलाना चाहते तो किस परकार से चला सकते हैं तो यह बहुत ही सिंपल सा connection है दूस्तो बस आप वीडियो को complete वाज किजिए फिर आपको अच्छे सा समझे आ जाएगा तो कोई साभी home theater हो audio input जो होगा 20-30 IC का पहला नमबर पिन पे audio input होता है जैसे यहां पर देखेंगे कि यह जो तीन आइसी लगे हुए तो इसमें सब वूफर के लिए और लेडी यहां से output करेगा यह बूफर जो लिखा हुआ यहां से output करेगा वाकि यह दोनों से सिर्फ sound output करेगा जो कि speaker के लिए यहां पर दिया गया है इस IC का जो पहला नमर पिन होता है वहां से connection इसमें कुछ remove करना पड़ेगा जैसे left-right input यहां से देते हैं तो इस potentiometer के थ्रूँ यहां पर resistance के थ्रूँ यह PF जो लगा होता है तो यह PF के थ्रूँ इसमें audio input होता है जिससे आप यहां पर देखेंगे यहां पर 23 इसी है इसका यह पहला नमर पीन है यहां पर देखेंगे इक प्रिंट यहां पर है और यहां पर यहां पर होता है यह यहाँ पर तो यहां पर लगाता है और यहां पर लगाता और इसके तुरू यह देखें कि क्या वोल्यूम में आता है तो यह audio input नॉर्मल होता है तो हमें करना क्या है कि इस PF को यहां से हटा देना होता है यहाँ पर मैंने हटा दिया है तो अब यहाँ पर audio input नहीं काम करेगा क्योंकि PF के तुरू इसमें audio input हो रहा था तो मैंने इसको यहाँ से remove कर दिया तो यहाँ पर audio input का signal नहीं जाएगा तो हमें क्या करना है कि इस दोनों IC से base चाहिए तो low frequency के लिए यहाँ से तो output करता है और इस potensiometer में आता है जो कि base को control करता है और यहाँ पर आता है तो यहाँ पर जो आता है आप देखेंगे कि resistance के थुरू आता है यहाँ पर जैसे एक number इसका है तो एक हमारा यहाँ पर दो resistance लगाओ एक यहाँ पर है एक यहाँ पर है तो एक तो हमारा ground में चला जाता है दूसरा आप यहाँ पर देखेंगे इस print के थुरू इस potensiometer में आता है यह जो potensiometer है base control के लिए है तो हमें simply क्या करना है जैसे एक number pin इसका है तो एक resistance के थुरू जाता है मैं यहाँ से दूँगा जैसे यह पहला number pin है तो इसके बीच में एक resistance लगा हुआ है जो कि 15 kg ohm का है यह आप देख सकते हैं यहाँ पे 15 kg ohm का यह resistance लगा हुआ है जो कि इसमें input होता है तो मैं यहाँ से इस potensiometer के चाहे तो बीच वाले से ले सकते हो अब यहाँ से ले सकते हो अगर आपको ज़्यादा समझ भी नहीं आता है तो जिस IC से आपका already base आता है उसका पहला number pin से wire को उठा कर इस दोनों IC के पहला number pin में input कर देना है जैसे यहाँ है तो मैं यहाँ से देता हूँ तो मैं यहाँ से लेके यहाँ पे दे दूँगा और यहाँ पे दे दूँगा इस IC के पहला number pin में जहां से मैंने इस PF का यह पहला वारा pin को remove किया था उसी पे देना है तो यहाँ से जो low frequency होगा जिसको अगर हम आसान भासा में बोले तो जिसको अब धमक बोलते हो यह धमक जो इस IC पर आएगा तो वही धमक जो है इस IC पर जाएगा और इस IC पर जाएगा तो जहाँ पहले sound आता था वहाँ पे सिर्फ base आएगा तो आएए हम यहाँ पे इस wire को connection कर लेते हैं उसके बाद मैं आपको check करके दिखाता हूँ यहाँ पर मैंने से लेके इसमें दे दिया यहाँ से लेके इसमें दे दिया अगर आप चाहते हो कि यही wire लेकर और IC में दे दिया जाए तो base आएगा लेकिन base का quality बहुत ही खराब हो जाएगा तो 2-3 IC तक यह manage कर लेता है बाकि अगर और चलाना चाहते है तो उसके लिए अलग अलग low frequency उसे यूज़ करना पड़ेगा subwoofer एक तो यहाँ पर already रहेगा जैसे पहले होता था और यह जो satellite speaker होता है इसके जगह उपर हमें subwoofer को लगाना है speaker को नहीं लगाना है subwoofer होगा जैसे यह एक buffer speaker अलग हो जाता है और subwoofer अलग हो जाता है तो मैं दो चैनल पर एक तो हमारा यह अलड़ी है लेकिन इस पर मैं subwoofer को चला के आप दिखाता हूं तो आए इसमें फटाफट से connection कर लेते हैं उसके बाद मैं आपको दिखाता हूं तो दोस्तों मैंने यहाँ पर इस home data board पर मैंने transformer का connection कर दिया है और check करने के लिए मैंने यहाँ पर सिर्फ 3.5 mm का jack मैंने लगा दिया है ताकि simply मैं आपको check करके दिखा देता हूं तो यहाँ पर पहले जो satellite speaker के लिए आसा output होता था जो कि normally sound होता था यहाँ पर मैं एक jack लगा देंगे और इसमें एक इक channel पर subwoofer को लगाकर दिखाते हैं कि यहाँ पर सिर्फ bass आएगा पहले sound आथा था अब bass आएगा तो यहाँ पर कमारा सिर्फ subwoofer है और आपको check करके दिखा देता हूं मैं यहाँ पर on कर लेता हूं यह audio input पूट हो गया है इसमें देखिए मैं इक इक चैनल को आपको चेक करके दिखा देता हूँ ये ग्राउंड है और दूसरे चैनल पर मैं लगा दे तो यहाँ पर यह सेटेलयट पराहिए सिक्षेन है और वहांसे भी सार्य तो यह भी से कंटरोल होगा, जो की नर्वली सब उफर जहां से पहले होता था में तो हमारा यह वोलियूम ही रहेग, ट्रेवल नहीं काम करेगा ये तो मेन वोल्यूम हमारा रहेगा उसके बाद ये बेस कंट्रोल होगा इसी से तीनु आइसी कंट्रोल होगा पहला चनल ये हो गया दूसरा चनल मैं यहाँ पर चेक करके दिखा देता हूं देखे दूसरे चनल से भी सिर्फ बेस आ रहा है और एक यहाँ पर है जो ये पहले जो कंपनी देती है चलाने के लिए वहाँ पर मैं एक यहाँ पर लगा देता हूं तो ये सब उफर थोड़ा कम वाट का है इसलिए ज्यादा ये मूफ कर रहा है देखें तो इस परकार से दोस्तों आप अपने होम थेटर बोर्ड में सेटलाइट स्पीकर के जगा पर आप सब उफर को कनेक्ट कर सकते हो एसा नहीं है कि सिर्फ मैंने ये कनेक्शन कर दिया और शेटलाइट थि स्पीकर में हाया पर ये परmost ने लगा है ज्यांद था नाभाट को आप ने देखlio लोगाए तो और आप चाहते हो कि किसी और amplifier में बेस चाहते हो तो ये वाला point को लेकर आपको उसमें input के जगह पर दे देना है उसमें सभी से बेस निकलेगा तो दोस्तों हमारा वीडियो कहाशा लगा तो प्लीज लाइक करें शेर करें और हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए धने बाद आपका दिन सुभ हो